तो इन जगहों पर हो सकती है कि कल छुट्टी रहे, क्योंकि कतर सेंट्रल बैंक की तरफ से इस चीज़ का ऐलान किया गया है। दोस्तों, इस वीडियो में हम कतर के बारे में कुछ लेटेस्ट अपडेट आप लोगों के साथ में शेयर करने वाले हैं, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। चलिए आज की वीडियो हम शुरू करते हैं। दोस्तों, यहाँ पर आप लोगों को एक वीडियो प्ले होती हुई नज़र आ रही होगी, जो कि लुसैल कॉर्निश की वीडियो है, जहां पर आप देख सकते हैं कि आप लोगों को वहां का जो है ब्यूटीफुल सीन नज़र आ रहा होगा। ये जो है दोस्तों कतर की खूबसूरती है, जहां पर जो है ये शाम का सीन दिखाया जा रहा है। कितना खूबसूरत यहाँ पर नज़ारा देखने को मिल रहा है। दोस्तों, आज का जो अगला अपडेट है आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये कतर एयरपोर्ट में इंडियन कम्युनिटी के लोग हैं जो कि यहाँ पर आप लोगों को कितने पुरजोश नज़र आ रहे होंगे। दोस्तों, आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि आने वाला 12 जनवरी 2024 से लेकर के 10 फरवरी 2024 तक कतर में जो है एशिया का फुटबॉल कप मैच होने वाला है। तो यहाँ पर जो आप लोगों को इंडियन कम्युनिटी के लोग नज़र आ रहे हैं, ये लोग अपनी टीम को वेलकम करने के लिए आए हुए हैं। यहाँ पर कहा जा रहा है कि एशिया कप में जिन जिन टीमों ने पार्टिसिपेट करना है तो उसके लिए सबसे पहली टीम जो कतर आने वाली है तो वो इंडिया की टीम है। तो उसी को वेलकम करने के लिए यहाँ पर बहुत सारे इंडियन भाई कतर एयरपोर्ट पर मौजूद हैं। आप इनके अंदर में जोश और जज्बा देख सकते हैं कि ये लोग जो है किस जोश और जज्बे के साथ में अपनी टीम को वेलकम करने के लिए आए हैं, क्योंकि इनकी टीम जो है कतर पहुंचने ही वाली है। तो यही चीज़ इस वीडियो में दिखाया जा रहा है। दोस्तों, आज 31 दिसंबर 2023 है, मतलब कि 2023 का लास्ट दिन है। तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि लुसैल सिटी में लुसैल ट्रेल में जो है यहाँ पर साल के अख्ताम की मुनासबत से एक फंक्शन रखा गया है। यहाँ पर कहा जा रहा है कि आम लोगों से भी उस फंक्शन को जाकर देखने के लिए वहाँ पर जो भी प्रोग्राम होंगे लास्ट ईयर के मुनासबत से उसको देखने के लिए यहाँ पर आम लोगों से कहा गया है। साथ ही साथ दोस्तों, मैं आप लोगों को लुसैल ट्रेल के बारे में एक और नया अपडेट देता चलूँ, वो ये कि यहाँ पर कहा जा रहा है कि लुसैल ट्रेल में आज यानी कि 31 दिसंबर 2023 से लेकर के 17 फरवरी 2024 तक के लिए इसका जो मेन सड़क है इसको बंद किया जा रहा है, क्योंकि यहाँ पर आज से लेकर के 17 फरवरी तक इसके बीच में वहाँ पर बहुत ज़्यादा प्रोग्राम और फंक्शन होंगे आम लोगों के लिए, जिसकी वजह से यहाँ पर कहा जा रहा है कि लुसैल ट्रेल में जो मेन सड़क है इसको बंद किया जा रहा है। अगला जो अपडेट है दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं कतर सेंट्रल बैंक की तरफ से कहा गया है कि नया साल आने की वजह से यहाँ पर फर्स्ट जनवरी को, जो कि कल पड़ रहा है, तो फर्स्ट जनवरी को फाइनेंशियल डिपार्टमेंट में छुट्टी हो सकती है कि जैसे कि आम बैंक हो गए, इसी तरह एक्सचेंज हो गए, तो इन जगहों पर हो सकती है कि कल छुट्टी रहे, क्योंकि कतर सेंट्रल बैंक की तरफ से इस चीज़ का ऐलान किया गया है।
दोस्तों, आज का जो लास्ट अपडेट है ये है एम कतर की तरफ से। एम कतर की तरफ से कहा गया है कि अगर आपके मोबाइल में भी कुछ इस तरह का मैसेज आता है जिसमें कोई लिंक पर आप लोगों को क्लिक करने के लिए बोला जा रहा है, या ये कि आप लोगों को पैसा पे करने के बाद में आपका जो है वहाँ पर पार्सल कलेक्ट करने के लिए बोला जा रहा है, तो यहाँ पर एम कतर की तरफ से आम लोगों को खबरदार किया गया है कि ऐसी चीज़ों पर ध्यान न दें और 104 पर कॉल करके इसके बारे में आप कंफर्मेशन मालूम कर सकते हैं कि ये जो है फेक है या ये कि ओरिजिनल है, क्योंकि आजकल कतर में कतर पोस्ट के नाम से बहुत ज़्यादा धोखाधड़ी का काम चल रहा है।